Pasta या Macaroni खाना हर किसी को बहुत पसंद होता है और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही स्पेशल, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। इसे बनाना भी बहुत आसान है और टेस्ट में ये लाजवाब है। तो आप इस वेजिटेबल pasta की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपीज ट्राई करने के बाद पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यकीन मानिए बहुत खुशी मिलती है।
वेजिटेबल pasta बनाने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़े से फ्रेंच बीन्स लिए हैं, दो टमाटर लिया है, एक गाजर लिया है, एक शिमला मिर्च और एक हरी मिर्च। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि सब्जियों को अच्छे से वॉश कर लेते हैं। आजकल वेजिटेबल्स में काफ़ी जर्म्स और केमिकल्स होते हैं, इसलिए इनको अच्छे से वॉश करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत लोग सोप से वेजिस को धोते हैं लेकिन वो हार्मफुल हो सकता है, इसलिए मैं आज वेजी क्लीन यूज़ कर रही हूँ। ये हंड्रेड परसेंट सेफ है क्योंकि ये नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना है। ये वेजिटेबल और फ्रूट से निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट जर्म्स, पेस्टिसाइड्स और वैक्सेस को हटाता है। इसे आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट या फिर किसी भी ऑनलाइन साइट से खरीद सकते हैं। तो अब हम इसे पानी में डाल देंगे। तो दो लीटर पानी के लिए एक कैप ये वेजी क्लीन यूज़ करें, लेकिन मैं यहाँ पे एक लीटर पानी यूज़ कर रही हूँ तो इसमें आधा कैप ये वेजी क्लीन डालूंगी। तो यहाँ पे ये लिक्विड डाल दें इसमें और इसके बाद क्या करेंगे कि इसे अच्छे से मिला दें। तो सब्जियों को वॉश करने से पहले इसे अच्छे से मिला दें और इसके बाद जो भी सब्जी आपको वॉश करनी है या फिर फल वो इसमें डाल दें। तो मैं यहाँ पे ये जो सब्जी यूज़ कर रही हूँ ना pasta में, उन सारी सब्जियों को इसमें डाल देती हूँ। और इसके बाद हमें क्या करना है कि पाँच मिनट इसे पानी में डुबो के छोड़ देना है। उसके बाद हम इसे रब करके और वॉश करके निकाल लेंगे। तो पाँच मिनट यहाँ पे हो चुका है, सब्जियों को एक बार ऐसे रब कर ले। इसके बाद हम इसे नल के नीचे अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पे ये जो पानी है वो गिरा दें और उसके बाद चलते हुए पानी में दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लें। तो ये हमारी सब्जी जो हो गई एकदम केमिकल और पेस्टिसाइड फ्री। ये देखिए, तो सब्जियों को हमने अच्छे से धो लिया है। अब हम इन्हें बारीक काट लेंगे और इसके बाद चलेंगे अपनी Macaroni बनाने के प्रोसेस में। तो ये हमारी सब्जी रेडी, आप इसे काट ले बारीक से। और Macaroni बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर पानी गर्म किया है। पानी में हम एक कप Macaroni डाल देंगे। आप इसकी जगह ये नॉर्मल pasta भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। बस शेप में फ़र्क होता है, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होता। इसे हम अच्छे से उबाल लेंगे। Macaroni pasta या फिर नूडल बनाते समय जब आप उसे उबालें तो उसमें ज़रा सा तेल डाल दें, उससे क्या होता है वो स्टिकी नहीं बनते हैं। तो यहाँ पे इसे उबलने दें अच्छे से। जैसे ही अच्छे से उबल जाएगा, मतलब आप इसे ऐसे एक निकाल के ऐसे चेक करके देख लें कि ये पका है कि नहीं। तो यहाँ पे ये अच्छे से पक गया है। तो हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे और इसे अच्छे से छान लेंगे, मतलब स्ट्रेन कर लेंगे। तो आप इसे स्ट्रेनर में निकाल के रख दें और उसके बाद क्या करें कि दूसरे पैन में तेल गरम करें। तो यहाँ पे तीन चम्मच तेल गरम कर रही हूँ मैं। तेल में हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। तो एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल दें और इन दोनों को थोड़ा सा पका लें। इसके बाद हम इसमें सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पे प्याज, बीन्स, ये गाजर और शिमला मिर्च मैंने पहले से काट के रखा है। तो प्याज, बीन्स और गाजर जो है ना वो हम पहले डाल देंगे क्योंकि शिमला मिर्च को पकने में समय नहीं लगता है, इसलिए शिमला मिर्च लास्ट में डालें ताकि कलर भी अच्छा लगे। तो यहाँ पे सब्जियों को दो मिनट तक पकने दें।
जैसे ही यहाँ पे ये सारी सब्जियाँ जो है ना वो थोड़ी सी पक जाएगी, हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। तो टमाटर का इस्तेमाल इसमें थोड़ा ज़्यादा करें, उससे pasta और भी अच्छा बनेगा और दिखने में भी अच्छा लगेगा। थोड़ा सा नमक डाल दिया मैंने ताकि टमाटर जो है वो जल्दी पक जाए। अब हम इसे ऐसे मिला देंगे और ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि टमाटर जो है वो अच्छी तरह मेल्ट नहीं हो जाए, मतलब गल नहीं जाए। तो यहाँ पे टमाटर की जो हल्की सी ग्रेवी बन गई है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। तो एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालें और इसे मिला दें, इससे कलर अच्छा आता है। अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच टमाटो केचप। तो जो हमने मिर्ची पाउडर डाला ना वो केचप जो है उसको बैलेंस करेगा। तो इसे ऐसे मिला दें। अगर आपके पास लाल मिर्च पाउडर जो कश्मीरी वाला है ना वो नहीं है तो नॉर्मल वाला लाल मिर्च पाउडर यूज़ करें, लेकिन वो आधी छोटी चम्मच, क्योंकि वो तीखा ज़्यादा होता है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें ये बॉईल किया हुआ Macaroni या pasta जो भी आप यूज़ करें वो इसमें डाल दें, नमक डाल दें। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। थोड़ा सा मैं यहाँ पे मिक्स्ड हर्ब यूज़ कर रही हूँ, ये अगर आपके पास नहीं है तो आप ऑरिगेनो यूज़ करें, नहीं तो नहीं यूज़ करें। और इसके बाद थोड़ा सा ये pasta मिक्स। अगर आपके पास ये इटालियन हर्ब्स नहीं है तो आप इसकी जगह आधी छोटी चम्मच गरम मसाला का इस्तेमाल करें, और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद इन सबको अच्छे से मिला दें। तो ये हमारा कलरफुल मसाला Macaroni जो है वो बन के तैयार हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम क्या करेंगे कि लास्ट में इसके ऊपर चीज़ डाल देंगे। चीज़ डालना इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको चीज़ नहीं पसंद है तो उसे आप स्किप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं इस्तेमाल किया है। ढक के एक मिनट के लिए छोड़ दें इसे। और ये हमारा मज़ेदार Macaroni pasta जो है वो बन के तैयार है। ये आप देख सकते हैं कितना कलरफुल दिख रहा है, ये देखिए। अगर आपको चीज़ ज़्यादा खाना पसंद है तो आप इसमें ज़रूर चीज़ डालें, चीज़ से और भी टेस्टी लगेगा। तो ये हमारा Macaroni pasta रेडी हो चुका है। गैस को बंद किया मैंने और ले चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो सर्व करने के लिए आप इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना कलरफुल दिख रहा है, कितना अच्छा दिख रहा है, और जबकि हमने इसमें चीज़ बहुत ही कम इस्तेमाल किया है। तो जैसा कि मैंने बताया कि अगर आप इसके ऊपर चीज़ डालेंगे तो ये और भी ज़्यादा अच्छा दिखेगा और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप इस वेजिटेबल pasta की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये pasta आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।